So hello guys, welcome to my channel, my name is Kesar. आज मैं लेके आऊँ आपके लिए Indian economy का थर्ड चैप्टर, जिसमें मैं आपको भारतीय कृषि की विशेषताएं कराने वाला हूँ। सो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, हम इसमें पढ़ने वाले हैं भारतीय कृषि की विशेषताएं। क्या है कि मैं इसमें आपको ये नहीं बताऊंगा कि इसकी अच्छाइयाँ क्या क्या है, नहीं। इसमें ये था कि जब हम आज़ाद हुए थे उसके बाद हमारी क्या क्या स्थिति थी, क्या क्या विशेषताएं रह गई थी। मतलब देखो, जैसे अगर एक घर है उसको अगर लूट लिया जाए पूरा, तो हम उसमें से ये देखते हैं ना क्या क्या वहाँ पे बच चुका है, तो वही उसकी एक विशेषता होती है कि भाई ये, ये सामान बच गया है, ठीक है। तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि भारतीय कृषि की क्या क्या विशेषता, मतलब क्या क्या सामान जो हमारे भारत में है वो रह गया था, बच गया था, ठीक है। सो सबसे पहला पॉइंट है हमारा निम्न उत्पादकता, ठीक है। देखो, निम्न उत्पादकता, निम्न उत्पादकता मतलब होता है प्रो, एक तो होता है उत्पादन, उसको हम कहते हैं प्रोडक्शन, उत्पादकता होता है प्रोडक्टिविटी। फॉर एग्जांपल, अगर आपको ये समझाने के लिए, अगर आपको ये समझ नहीं आया होगा तो देखो क्या होता है, उत्पादन होता है ये, जैसे एक पूरा ये खेत है, इसको हम कहेंगे अगर इसमें हम कुछ बोते हैं तो ये होता है हमारा प्रोडक्शन, इतना हमारा प्रोडक्शन हुआ है, मतलब उत्पादन हुआ है। अगर इसी का इतना तिहाई, मतलब इतना जो क्षेत्र होगा, इतना जो क्षेत्र होगा उसको हम कहते हैं उत्पादकता, मतलब प्रति हेक्टेयर, ठीक है। और ये जो पूरा होगा इसको हम कहेंगे उत्पादन, ठीक है। जो इतना पूरा होगा, अगर इसमें जो हमने खेती बोई है, जो भी हमने करा है, तो उसको हम कहेंगे उत्पादन, मतलब प्रोडक्शन। और इसका जो कुछ जरा सा भाग होगा उसको हम कहते हैं उत्पादकता, मतलब प्रति हेक्टेयर। तो देखो, सबसे पहला है भारतीय कृषि की विशेषताएं। इस टाइम पे निम्न उत्पादकता था, मतलब लो प्रोडक्टिविटी थी, क्योंकि देखो जितने भी हमारे उन्नत देश हैं, अगर हम उनके मुकाबले देखें, उस टाइम पे क्या था हमारा जो सबसे ज़्यादा निम्न उत्पादकता थी, मतलब हमारी बहुत ज़्यादा लो प्रोडक्टिविटी थी, प्रति हेक्टेयर बहुत ज़्यादा निम्न रह गया था, बहुत ज़्यादा कम रह गया था भारत का। जैसे हमारा हो गया वियतनाम हो गया, चीन हो गया, उस टाइम पे ये बहुत ज़्यादा इनकी जो प्रोडक्टिविटी थी बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, लेकिन उस टाइम पे हमारी जो उत्पादकता थी बहुत ज़्यादा थोड़ी रह गई थी, थी लेकिन बहुत ज़्यादा थोड़ी रह गई थी। ऐसा नहीं है नहीं थी। मैं इसकी आपको एक ये सम-, समझना कि मैं आपको इसके सारे मतलब गुड गुड पॉइंट्स बताऊंगा, ऐसा नहीं है। मैं सिर्फ ये बताऊंगा कि आज़ादी के बाद जो हमारे पास कृषि जो था उसमें हमारे पास क्या-क्या रह गया था, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा है कि निम्न उत्पादकता था, जो प्रोडक्टिविटी थी बहुत लो थी भारत की और देशों के मुकाबले, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, इसमें कुछ इसका ग्राफ दे रखा है कि कितना कितना, जैसे चीन का कितना था, वियतनाम का कितना था और हमारे कितना प्रतिशत रह गया था, जैसे 3.1 करके कुछ दे रखा है, वो सारा आप अपनी आप बुक में से देख लेना, ठीक है। हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। छिपी हुई बेरोजगारी थी, नेक्स्ट पॉइंट है।
ठीक है, छिपी हुई बेरोजगारी को हम इंग्लिश में कहते हैं डिस्टिंग्विश्ड अनएम्प्लॉयमेंट। इसमें क्या आता है, देखो आप समझोगे छिपी हुई बेरोजगारी क्या होता है। इसका मतलब होता है गुप्त बेरोजगारी। ठीक है, गुप्त बेरोजगारी मतलब देखो मैं आपको फॉर एग्जांपल की तरह समझाता हूँ। देखो अगर आपके पास ये पेन है तो ये दिख रहा है आपके पास पेन है, अगर आप इसको छुपा लोगे तो आपके पास पेन भी है लेकिन आप दिखा नहीं रहे लोगों को, ये है। लेकिन मैं आपको इसका पूरा बताऊं तो क्या होता था उस टाइम पे, जैसे देखो इन द सेंस जैसे कोई एक हम मान लेते कंपनी है, ठीक है, फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको एक चीज़ समझा रहा हूँ। जैसे ये एक कंपनी है, ठीक है, इसमें हमें सौ वर्कर्स की ज़रूरत है, जैसे हंड्रेड वर्कर्स की ज़रूरत है हमें, ठीक है, और हमने यहाँ पे वर्कर हमने कितने लगा रखे हैं, दो सौ, ठीक है। जो इनकी जो सैलरी होगी अगर इनको हमने देने होंगे एक पर बंदे को, ठीक है, पर बंदे को अगर हमने देने होंगे पाँच सौ रुपये, अगर हमने दो सौ लगा दिए तो हम पर बंदे को कितने देंगे, ढाई सौ रुपये, ठीक है। तो इनकी जो सैलरी है वो बट गई। जा इन्होंने क्या जो कंपनी वाले हैं उन्होंने सोचा भाई अगर हम कम वर्कर्स लगाएंगे तो काम बहुत धीरे होगा, हमने उन्हीं सैलरी पे ही उसी की जैसे हम एक बंदे को पाँच सौ दे रहे हैं बल्कि ढाई सौ ढाई सौ के दो लगा दें तो क्या हो जाएगा कि हमारा काम भी जल्दी से होने लग जाएगा कंपनी का। तो उन्होंने क्या सोचा कि भाई छिपी हुई बेरोज़गारी उसी को कहते हैं कि जैसे काम जो है उसमें कई लोग जो होते हैं बेरोज़गार हो जाते हैं। भाई क्या होती है सैलरी, अगर एक ही बंदे की सैलरी दो लोगों में बढ़ जाए, अगर किसी एक बंदे की सैलरी मानो तीस हज़ार है, अगर उसी सैलरी पे अगर दो बंदों को रख लिया जाए, जैसे आपके हो गए साढ़े बारह बारह हज़ार के लोग, तो क्या होता है कि सैलरी बढ़ जाती है, लोगों का खर्चा नहीं चल पाता, इससे लोग बेरोज़गार हो जाते हैं। तो उसी को हम कहते हैं छिपी हुई बेरोज़गारी, अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। ओके नेक्स्ट चलते हैं हम, मैं इसको रब कर देता हूँ पहले, ठीक है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इसमें वर्षा पर निर्भरता, ठीक है, वर्षा पर निर्भरता, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं डिपेंडेंस ऑफ डिपेंडेंस ऑन रेनफॉल। इसमें क्या होता था पहले के टाइम पे जो आ, मतलब जो हमारी खेती होती ना, अगर वर्षा अच्छी, मतलब अगर आपको खेती अच्छी चाहिए तो अगर वर्षा अच्छी होगी तो तुम्हारी खेती भी अच्छी होगी, अगर वर्षा जो है अगर अच्छी, मतलब ज़्यादा नहीं हुई तो तुम्हारी खेती भी ज़्यादा अच्छी नहीं होगी। मतलब उस टाइम पे क्या था, ज़्यादातर हमारी जो खेती होती थी ना वो वर्षा पर ही डिपेंडेंस रहती थी। अगर तुम्हारी बहुत अच्छी जैसे वर्षा हो गई तो मतलब तुम्हारी खेती भी बहुत अच्छी होगी, अगर नहीं हुई तो तुम्हारी खेती भी उतनी अच्छी नहीं होगी, ठीक है। डिपेंडेंस ऑन रेनफॉल मतलब वर्षा पर निर्भरता रहती थी, ठीक है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है निर्वाह खेती। निर्वाह खेती जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं सबसे, ठीक है, निर्वाह खेती जिसको हम कहते हैं सबसिस्टेंस फार्मिंग। देखो इसमें क्या होता था, पहले जो किसान होता था ना वो क्या करता था, सबसे पहले वो ये सोचता था कि भाई मैं उतनी खेती करूँगा जितने मेरे परिवार का पूरा हो पाए, ठीक है। वो अपने लाभ के लिए खेती नहीं कर पाता था, क्योंकि एक तो कारण ये भी था कि भाई उनके पास भूमि का आकार बहुत छोटा होता था, या तो वो अपने परिवार के लिए खेती कर सकते थे या तो वो अपने लाभ के लिए खेती कर सकते थे। तो उस टाइम पे क्या होता था, निर्वाह खेती वही होती है जो अपने परिवार के लिए खेती की जाती थी। तो वो क्या करते थे, ज़्यादातर अपने परिवार के लिए खेती करते थे, बाद में वो अपने लाभ का सोचते थे और लाभ उनके लिए बचता ही नहीं था, क्योंकि ज़रा सी अगर तुम्हारे पास इतना सा खेत है, ठीक है, अब तुम इस पर ही सोचो कि मैं लाभ के लिए भी करूँ, अपने परिवार के लिए भी बोलूँ, ऐसा नहीं होता। या तो आप अपने परिवार के लिए खाना कर सकते हो या तो तुम अपने लाभ के लिए खाना कर सकते हो। तो ज़्यादातर जो किसान होते हैं वो निर्वाह खेती करते थे उस टाइम पे, ठीक है। हम आगे चलते हैं, ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है आधुनिक आगतों का अभाव, ठीक है, जिसको हम ये कहते हैं इंग्लिश में लैक ऑफ मॉडर्न इनपुट्स। इस टाइम पे क्या था, जैसे आधुनिक आगत हो गए, जैसे आपका हो गया, मैं आपको बताता हूँ, जैसे रासायनिक उर्वरक हो गई, ठीक है, जैसे हमारा हो गया आधुनिक आगतों का अभाव, जैसे हमारे आ, मतलब आधुनिक आगत हो गए, जैसे हमारा हो गया रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक दवाइयाँ, जैसे आप देख रहे हैं रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक दवाइयों का मतलब इनका बहुत ज़्यादा कम उपयोग किया जाता था। क्यों किया जाता था मैं आपको ये भी बताऊं, क्योंकि उस टाइम पे जो किसान होते थे ना वो बहुत ज़्यादा निर्धन होते थे, उन पर बहुत ज़्यादा मतलब कम पैसे होते थे, उनके पास बहुत ज़्यादा कर्जा चढ़ा हुआ होता था, इस वजह से वो ये सब नहीं खरीद पाते थे, जिससे उनका जो उत्पादकता होती थी, जो उनका प्रति हेक्टेयर होता था, जो उनका प्रोडक्शन होता था, बहुत ज़्यादा कम होता था। इसलिए क्या होता था, आधुनिक आगतों का अभाव होता था। क्यों? वो अच्छे बीज नहीं खरीद पाते थे अपनी खेती के लिए, इसलिए भी मतलब भाई ये सब था, ठीक है, आप समझ गए होंगे। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं भाई, लघु जोते। ठीक है, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है लघु जोते। लघु जोते जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं स्मॉल होल्डिंग्स। इस टाइम पे क्या होता था, लघु जोते का मतलब होता है जो किसान थे ना, उनके पास जो भूमि का आकार होता था ना वो बहुत ज़्यादा छोटा होता था, जिससे वो जो मतलब अपने मतलब जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये इनके पास ना भूमि का आकार है, इस पे इनको खेती करनी होती थी, तो इस पे क्या होता था वो ज़्यादातर मतलब अपने लिए अच्छा मतलब ज़्यादातर कैसे बताऊँ यार इनको, जोत ठीक है, लघु जोते जिनको हम कहते हैं इंग्लिश में स्मॉल होल्डिंग्स। इस टाइम पे क्या होता था, जो किसान थे उनके पास काफ़ी ज़्यादा लघु जोते होती थी, मतलब छोटे आकार की भूमियाँ होती थी, जिससे वो क्या था, जिससे वो ना इस पर, जैसे अगर किसी किसान को मतलब उस पर वो करनी है, खेती करनी है, तो वो क्या करता था, वो ट्रैक्टर नहीं चला सकता था उस पर, क्योंकि जोते इतनी छोटी होती थी, ट्रैक्टर आ नहीं पाता था। वो निर्वाह ही खेती करते थे, जिससे मतलब वो अपने परिवार तक के लिए खेती करते थे, उससे ज़्यादा उनके पास भूमि का आकार नहीं होता था, वो अपने लाभ के लिए भी खेती नहीं कर पाते थे। जिससे क्या था, एक वो निर्वाह खेती करते थे, मतलब जो आधुनिक, मतलब जैसे आप देखते हैं मशीनें होते हैं, वो उस पर नहीं आ पाती थी, कठिन होता था उन सबको लाना। तो इसलिए था लघु जोते थी, मतलब बहुत ज़्यादा छोटी छोटी आकार की भूमियाँ थी, ठीक है, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में स्मॉल होल्डिंग्स थी, ठीक है, आप समझ गए होंगे जी। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इसमें भूस्वामी पट्टेदार संघर्ष, ठीक है गाइज, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है भूस्वामी पट्टेदार संघर्ष। इसमें क्या होता था, इस टाइम पे देखो आप देख रहे हैं भूस्वामी पट्टेदार संघर्ष। उस टाइम पे क्या होता था, कोई कोई किसान जो होते थे ना, जिनके पास अपनी भूमि नहीं हुआ करती थी, या तो उनके पास भूमि होती थी वो कर्जे में जमींदार ले लेते थे, तो जो किसान होता था वो बेरोजगार हो जाता था उस टाइम पे, उसके पास ना कोई भूमि होती थी ना कुछ होता था, वो अपने परिवार का खर्चा कैसे करे। तो वो क्या करता था, वो पट्टेदारी मतलब खेती करता था। पट्टेदारी खेती क्या होती है, जिसके पास, किसान के पास अपनी कोई भूमि नहीं होती, वो किसी के किराए पर भूमि लेता है, उस पर खेती करता है। खेती करने के बाद उसका जो आधा हिस्सा होता है वो उसको अपने जो उसका मालिक होता है, असली मालिक होता है भूमि का, उसको दे देना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ, जैसे देखो ये होती थी एक, जैसे ये एक खेत है, इस पे एक किसान आया, उसने कहा भाई मेरे पास कोई भूमि नहीं है, अगर आपके पास कोई भूमि है तो आप उसका भाग मेरे को दे दो, मैं उस पर खेती करूँगा। उसका मतलब अगर किसान इस पे पूरे पे खेती करता था, ठीक है, खेती करने के बाद जो है उसका जो आधा हिस्सा होता था जो इसका मालिक है वो ले लेता था, और इतना जो था वो किसान को लेना पड़ता था। मतलब वो खेती पूरे पे करता था, लेकिन आधा जो हिस्सा है वो उसको उसके मालिक को देना पड़ता था, और उसका आधा हिस्सा किसान के पास ही रहता था। तो इसके भी, भी उसके पास मतलब भोजन नहीं कर पाता था अपने परिवार के लिए पूरा, लेकिन उसके पास कोई भूमि नहीं थी, कोई साधन नहीं थे, कुछ भी नहीं था, तो इसके लिए वो ये सब करते थे। इससे क्या था, भूस्वामी पट्टेदार संघर्ष एक चल रहा था, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है पिछड़ी तकनीक। पिछड़ी तकनीक को इंग्लिश में कहता है बैकवर्ड टेक्नोलॉजी।
उस टाइम पे क्या था, देखो मैंने आपको ये पॉइंट पहले ही करा दिया, वही पॉइंट रिपीट हो रहे हैं, मतलब उन्हीं पॉइंट को बहुत लार्ज करके लिखा हुआ है। अगर आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा कि कृषि की क्या क्या विशेषता है, आप सारा लिख सकते हैं। आपको पॉइंटों को ये एकदम एग्जैक्ट ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद भी बना के लिख सकते हैं। उस टाइम पर क्या था, पिछड़ी तकनीक थी, मतलब भाई ज़्यादातर किसान जो होते वो गरीब होते थे, निर्धन होते थे, उनके पास पैसे नहीं होते थे। अगर उनके पास पैसे होते भी थे तो उनके पास उतनी भूमि नहीं होती थी, लघु जोते होते, उनके पास बहुत कम आकार की भूमि हुआ करती थी। वो अगर ट्रैक्टर खरीद भी लें, उनके पास पैसा हो भी, अगर वो ट्रैक्टर खरीद लें तो उस मतलब उस ट्रैक्टर को चलाएंगे कहाँ, भूमि इतनी छोटी होती थी, अगर वो ट्रैक्टर वहाँ रख दिया तो भूमि गायब, ये होता था। तो इसलिए क्या था कि भाई पिछड़ी तकनीक थी, वैसे तो वहाँ तकनीक ही नहीं थी, अगर तकनीक आ भी जाए तो उनका बहुत ज़्यादा मतलब निम्न उत्पादकता होती थी, बहुत ज़्यादा कम प्रोडक्टिविटी होती थी। तो सारी बातों का ये निचोड़ निकल के आ रहा है कि भाई उस टाइम पे निम्न उत्पादकता थी, लघु जोते थी, पिछड़ी तकनीक थी, और मैंने काफ़ी सारे आपको पॉइंट ये बता दिए हैं। तो यही है इसकी विशेषताएं। अगली जो मेरी नेक्स्ट वीडियो आएगी मैं उसमें आपको कृषि की समस्याएं बताऊंगा। आप ये सोचेंगे ये भी एक तरीके से समस्या है, बट ये समस्या नहीं है। अगर मैं फिर आपको एक बार एग्जांपल देके समझा रहा हूँ, क्योंकि मैं जब मैं भी अपनी ट्वेल्थ क्लास में था तो मुझे भी यही क्वेश्चन आया था कि भाई क्या है ये, मतलब कि इसमें विशेषताएं बता रहे हैं, इसकी कमियां बता रहे हैं। तो देखो क्या है गाइस, अगर आपके मतलब आपके घर में ऐसा कभी होना, मानो किसी के घर में चोरी हुई है, चोरी हुई है तो वो सारा सामान ले गए, तो जो बाहर वाले होते हैं वो कहते हैं कि भाई ये देखो कुछ बचा है वहाँ पे, जो जो बचा होता है तो हम कहते हैं कि चलो शुक्र है ये तो बच गया। तो उसी तरीके से ये है कि जो ब्रिटिशर्स आए उन्होंने हमारे पूरे भारत को लूटा, उसके बाद हमने बाद में जाके देखा कि हमारे पास क्या क्या बचा है, तो हमारे पास ये कृषि में बचा था, तो हमने इसी को कहा कि यही इसकी विशेषताएं हैं जो बच गया। ठीक है, समस्याएं तो अभी मैं आपको बताऊंगा आगे क्या क्या समस्याएं हैं। सो अगर आपको ये वीडियो अगर आपको ये समझ आ गया हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। नीचे जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे हमारी जितनी भी न्यू नोटिफिकेशन होगी वो आपके पास आती रहेंगी डेली टू डेली। और नीचे मैं जो डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स भी प्रोवाइड करा दूंगा, और हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी हम धीरे धीरे चालू करेंगे, तो उस पर भी आपको सारे नोट्स धीरे धीरे प्रोवाइड होते रहेंगे। So thank you so much अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो।